दोस्तों, मैं लेके आ गया आपके लिए एक सिलेंड्रिकल ग्राफ जिसके अगर परसेंटेज आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास परसेंटेज है। जैसे ही वो ऊपर नीचे होते हैं तो ये सिलेंड्रिकल भी ऊपर और नीचे होता है। बहुत ही स्मार्ट लगता है प्रेजेंटेशन के समय। तो चलिए ये हम बनाना सीख लेते हैं। बहुत ही ईजी है, ट्रस्ट मी। तो सबसे पहले जो ग्राफ बना हुआ है हम उसको पूरे को क्लिक करके डिलीट कर देते हैं, इसको भी पूरा डिलीट कर देते हैं। अब सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे नेम है, ये मैंने एक टॉप की परसेंटेज दे दी है जिसको मैंने 1% एज अ डिफॉल्ट सेट कर लिया है और यहाँ पे मैंने एक रैंडम परसेंटेज असाइन कर दिया है। मैंने सिंपल रैंडम बिटवीन लगाया 30, 50 डिवाइडेड बाय 100, तो ये हमें हर बारी अगर आप F9 प्रेस करेंगे तो ये आपको रैंडम नंबर्स देते रहेगा। ओके, तो ये हमारा आ गया। अब मैं इन तीनों को सिलेक्ट करता हूं, इंसर्ट में जाता हूं, इंसर्ट bar chart है उसमें क्लिक करिए और सेकंड वाला जो bar chart है आप इसमें क्लिक कर सकते हैं। मैंने सेकंड वाले bar chart में क्लिक कर दिया। अब मैं इसको थोड़ा ऊपर ले जाता हूं, मगर ध्यान रखना आपको इसको ऊपर तक टच नहीं करना, थोड़ा सा गैप रखना है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा किस लिए। ये देखिए मैंने ये गैप रखा हुआ है। अब इसके अकॉर्डिंग आप कोई भी कलर सेट कर लीजिए, जैसे मैंने ये कलर ले लिया। अब ये जो नीचे का बार है, जो ब्लू बार है, इनको हमें टॉप में ले आना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, आप इसी chart में क्लिक करेंगे, सिलेक्ट डेटा में जाएंगे और ये जो डिफरेंस है इसको टॉप में करके ओके, तो ये हमारा ब्लू बार ऊपर आ गया। ओके, तो सबसे पहले इस ब्लू बार की कलरिंग कर देते हैं। अब आप कलरिंग कैसे करेंगे, आप अगर ब्लू में क्लिक करेंगे तो ये देखिए सारे का सारा ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो गया। उसके बाद आप इसमें राइट क्लिक करके फॉर्मेट डेटा सीरीज में भी जा सकते हैं, नहीं तो आप डबल क्लिक कर दीजिए, आपकी डेटा सीरीज पॉपुलेट हो जाएगी यहाँ पे। अब हम इसे फॉर्मेट करते हैं। मैंने ब्लू बार को सिलेक्ट किया, फॉर्मेट में गया। अब ये देखिए यहाँ पे जो डेप्थ है, आपको डेप्थ को करना है 100 और आपको विड्थ को करना है 50। तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखने लग जाएगा। अब हमें एक सिलेंड्रिकल शेप चाहिए, तो सिलेंड्रिकल शेप के लिए यहाँ पे सिलेंडर है, आप उसे शेप में कर दीजिए। तो ये रहा कुछ इस तरीके से। अब ये ब्लू बार मेरा ऑलरेडी ऊपर का सिलेक्टेड है, इसका कलर हम पूरे का पूरा ब्लैक कर देंगे। हम फॉर्मेट पेंट में आएंगे, जो यहाँ पे है फिल एंड लाइन, इसके बाद फिल में आएंगे, सॉलिड में हम इसको ब्लैक कलर कर देंगे। For the time being black colour बिल्कुल ठीक है। ओके, अब ये ग्राफ थोड़ा सा टिल्टेड है, आप अगर देखें थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट दे रहा है, बट हमें ना इनको पहले सीधा करना है। सीधा करने के लिए आप इनमें राइट क्लिक करिए और यहाँ थ्री डी रोटेशन में जाइए। जैसे ही आप थ्री डी रोटेशन में जाएंगे, एक्स एक्सिस की जो रोटेशन है उसको आप जीरो कर दीजिए, वाई एक्सिस को आप ट्वेंटी कर दीजिए। तो कुछ इस तरीके से आपका ग्राफ दिखने लग गया। ओके, अब हम इसकी थोड़ी-थोड़ी डिजाइनिंग कर सकते हैं। मैं जो ये बार्स हैं इनको कलर करता हूं। सबसे पहले फर्स्ट बार को सिलेक्ट करता हूं और अपने फिल में आता हूं, यहाँ पे सॉलिड में क्लिक करता हूं और इसका मैं कलर दे देता हूं डार्क ग्रीन। सेकंड वाले को क्लिक करता हूं, मैं solid फिल में आता हूं, इसका कलर दे देता हूं ब्लू। थर्ड वाले का हम कलर दे देते हैं solid फिल में आके येलो, और फोर्थ वाले का हम ऑरेंज रखते हैं। फिफ्थ वाले का एक और कलर सिलेक्ट कर लेते हैं। लेट्स टेक फिफ्थ वाले का हमने कर दिया पर्पल।
अब ये हमारा सेट हो गया है। अब इसके अकॉर्डिंग आपको ये जो ऊपर के टॉप हैं वो भी कलर करने हैं। तो अब मैं टॉप में क्लिक करूँगा, जैसे ही आप एक टॉप में क्लिक करेंगे सारे के सारे सेलेक्ट हो जाएगा। आप एक किसी में भी डबल क्लिक करना तो पर्टिकुलरली वही सेलेक्ट होगा आपका। अब टॉप को हम क्या करेंगे, टॉप को हम ग्रेडियंट फिल करेंगे। मैंने टॉप सेलेक्ट किया, फिल में आया, यहाँ पे ग्रेडियंट फिल है, ग्रेडियंट फिल में क्लिक करना है। यहाँ पे जितने भी ग्रेडियंट है ना आप सारे के सारे रिमूव कर दो, खाली दो रखना, सबसे पहला और सबसे लास्ट वाला। तो मैं इसे रिमूव करता हूँ, इसे रिमूव करता हूँ। सबसे पहले वाले को हमें क्या करना है, सबसे पहले वाले को क्लिक करना है और आपको इसको ब्लैक कलर दे देना है। लास्ट वाले को क्लिक करना है और आपको सेम जो ये आपका बार है, ये जिस कलर का भी है आपको वो वाला कलर देना है। मैंने क्लिक किया लास्ट वाले को, यहाँ पे आया, लास्ट वाला हमारा डार्क ग्रीन है, कुछ इस तरीके से। सेम अब इसके लिए भी हमें करना है। मैंने सेकंड वाले ब्लू में क्लिक किया, ग्रेडियंट फिल में आया, पहला वाला ऑलरेडी ब्लैक है, हम सेकंड वाले को सिलेक्ट करके इसको दे देते हैं ब्लू। ओके जी, ये भी स्मार्ट है। थर्ड वाले को क्लिक करते हैं, ऑलरेडी थर्ड वाले को क्लिक करके हमने दे दिया येलो, और फोर्थ वाला हमारा ऑलरेडी ऑरेंज है तो हमने इसमें क्लिक करना है और ऑरेंज, या लास्ट वाले का भी हमें कलर चेंज करना पड़ेगा, पर्पलिश है, ग्रेडियंट फिल में आए, इसको क्लिक किया और आपने पर्पल सिलेक्ट कर लिया। ओके, तो ये आपका हो गया। अब आप इसमें कहीं भी क्लिक करिए और F9 दबाइए तो ये थोड़ा सा स्मार्ट दिखने लगा, चेंज होने लगा। बट अब ना मुझे ये chart का टॉप हेडर नहीं चाहिए, मैं टॉप हेडर को रिमूव करता हूँ और नीचे का बॉटम को रिमूव करता हूँ। तो इसके लिए आपको chart में क्लिक करना है, यहाँ पे प्लस का साइन है, प्लस के साइन में क्लिक करना है, आप chart टाइटल को रिमूव कर दीजिए और लेजेंड को रिमूव कर दीजिए, तो आपके chart कुछ बड़े-बड़े दिखने लगे। अब आता है वो जो हमने ऊपर जो स्पेस छोड़ा था वो किस लिए छोड़ा था। देखिए अब हमें क्या करना है, हमें इन chart का एक लाइन क्रिएट करना है। लाइन कैसे क्रिएट करेंगे, एक आउटलाइन। आप फिर से इंसर्ट में जाइए, इंसर्ट में शेप्स में जाइए, यहाँ पे आपके पास एक रेक्टेंगल आएगा, रेक्टेंगल को सिलेक्ट करिए। अब आप इसका एक शेप क्रिएट कर लीजिए, जैसे मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इतना। ओके, ये शेप ठीक है। अब इस शेप में सबसे पहले मैं इस शेप में क्लिक करता हूँ। पहले इसका लाइन को हम नो लाइन कर देंगे, जो इसके बॉर्डर बिल्कुल रिमूव हो जाए, और इसकी सॉलिड के ट्रांसपेरेंसी हम कर देंगे 75%। ओके, कुछ इस तरीके से हो गया। तो हमारा वो पीछे जो ग्रीन है वो दिखने लगा है। आप इसे 80% भी कर सकते हैं, वो बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे मैंने 80 कर दिया। अब देखिए जो ऊपर वाला जो बॉक्स है वो हमने किस लिए रखा है, मैं इसे सिलेक्ट करूँगा और मैं कॉपी पेस्ट करूँगा। बट उससे पहले ये जो फिल है ना, ये आपका ब्लू कलर में है, हमें इसे चेंज करके ब्लैक कलर कर देना है। तो आपने इसी को क्लिक करना है जो अभी आप आइकन लेके आए थे, यहाँ पे कलर में जाइए और इसे ब्लैक कलर कर दीजिए। ओके, अब ये थोड़ा ठीक लग रहा है। अब मैं इसे क्लिक करता हूँ, कंट्रोल सी से कॉपी, कंट्रोल वी से पेस्ट, और इसको इसके ऊपर ला देता हूँ।
सेम इधर भी जाना है, कंट्रोल वी से पेस्ट, इसको इसके ऊपर ला देता हूँ और इधर भी हमें कंट्रोल वी से पेस्ट, इसको भी यहाँ पे ला देते हैं और लास्ट वाले को भी कंट्रोल वी से पेस्ट, इसको भी यहाँ पे ला देते हैं, बिल्कुल फिक्स कर देते हैं। ओके, तो ये सारी चीजें हमारी बिल्कुल नेक टू नेक फिक्स हो गई है। हमें बस लास्ट एक और चेंज करना है, इनके ऊपर एक टॉप देना है। टॉप हम कैसे दे सकते हैं? आप इंसर्ट में आइए, यहाँ पे शेप्स में आइए, यहाँ पे फिर से आपको रेक्टेंगल सेलेक्ट करना है। बस टॉप के लिए आपको छोटा सा टॉप बना देना है कुछ इस तरीके से। ये आपने बना दिया। अब इसका पहला कलर हमारा क्या था? ग्रीन। जी हाँ, आपने इसमें इसमें क्लिक करना है, यहाँ पे जाना है, ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना है। ओके, कंट्रोल सी से कॉपी, यहाँ पे आइए पेस्ट। ये हमारा कौन सा कलर है? ब्लू। जी हाँ, तो यहाँ ब्लू, कंट्रोल सी से कॉपी, यहाँ पे आइए और पेस्ट। और ये हमारा कौन सा कलर है? येलो। ओके जी, हमारा येलो आ गया। ये हमारा कौन सा कलर है? कंट्रोल वी से पेस्ट करते हैं। ये हमारा ऑरेंज, तो हमने इसे ऑरेंज कंसीडर कर लिया। लास्ट वाला हमने इसे एज ए आपका पर्पल है, मैंने पेस्ट किया और इस वाले कलर को पर्पल कर दिया। ओके, तो अब ये graph आपका बन गया है पूरे का पूरा। अब आप इनको चाहो तो थोड़ा सा बड़ा कर दो। अगर आप बड़ा करेंगे graph के साइज स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, वो आपको फिर से मैनिपुलेट करना पड़ेगा। मैंने बड़ा कर दिया और ये देखिए थोड़े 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 साइज इधर उधर हो गए हैं, तो वो हम अकॉर्डिंगली मैप कर देते हैं। मैं साइज थोड़ा थोड़ा साइड कर देता हूँ और ये इनको भी इनको भी थोड़े थोड़े से मैपिंग करेंगे। इसके बाद हम इन सबको एज अ ग्रुप डाल देंगे। ओके, और लास्ट वाला हमारा यहाँ पे आया और हमने इसे भी मैप कर दिया कुछ इस तरीके से। अब जब हमने ये पूरे का पूरा कर दिया है, अब आप एक काम कर सकते हैं, इन सारों को जो भी आपने ऊपर से बनाया है इन सबको एज अ ग्रुप क्रिएट कर लो। कैसे? आपने फर्स्ट वाले में क्लिक करना है, जो भी आप बाहर से एक शेप्स लेके आए हो उनमें आप क्लिक करते चलो कंट्रोल की मदद से। ये देखो, जैसे मैं सारों को कंट्रोल की मदद से क्लिक कर रहा हूं और अब मैं राइट क्लिक करूंगा और इनको एज अ ग्रुप क्रिएट कर दूंगा। दैट्स इट. अब ये मेरे ग्रुप क्रिएट हो चुका है। अब आप F9 प्रेस करिए और ये देखिए कितना स्मार्ट लग रहा है, कितना अट्रैक्टिव लग रहा है ये आपका सिलेंड्रिकल graph. तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना। अगर ऐसे ही और इंटरेस्टिंग graph और chart सीखने तो नीचे येस करके कमेंट जरूर करना। मैं और भी ज्यादा से ज्यादा graph और charts की वीडियो लेके आऊंगा।